अब बनाएं लजीज बटर पनीर मसाला घर पर इसको बनाने में लगते हैं सिर्फ 40 मिनिट और सौ ग्राम पनीर एक कप काजू दो टमाटर एक हरी मिर्च एक पीस अद्रक चार पीस लसन एक तेज पत्ता एक बड़ा चमच कसूरी मेथी एक चोटा चमच गरम मसाला एक चोटा चमच लाल मिर्च पाउडर दो बड़े चमच मक्षन थोड़ा हरा धनिया स्वात के हिसाब से नमक, एक चमच चीनी, तेल सबसे पहले हरा धनिया हरी मिर्च, लसन और अद्रक बारी काट ले टमाटर को मीडियम साइज के टुकडों में काट कर एक ब्लेंडर में ब्लेंट करके प्योरी बना ले एक मुठी काजु को भी थोड़े पानी के साथ ग्राइंड करके इसका पेस्ट बना ले अब एक पैन ले, उसमें डाले थोड़ा सा तेल और गरम करे एक बड़ा चमच मक्षन इसमें डाले तेज पत्ता, कटा हुआ लसन, अधरक और उसे फ्राइ कर ले इसमें डाले बनी हुई फ्योरी और भून ले कुछ आट से दस मिनिट तक, अब डाले लाल मिर्च और मिक्स कर ले साथ ही पीसा हुआ काजु का पेस्ट इसमें मिक्स कर ले चाहे तो इसमें और थोड़ा पानी और मक्षन डाल सकते हैं अब डाले एक चमच चीनी, कसूरी मेथी, स्वात के हिसाब से नमक और एक छोटा चमच गरम मसाला और इसे अच्छी तरह पांच मिनिट तक भून ले अब डाले इसमें पनीर और साथ ही डाले थोड़ा अद्रक और हरी मिर्च इसे पांच से साथ मिनिट तक पका ले और थैयार है पनीर बटर मसाला प्राइब मसाला कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो शो कर मांगािं झाल झाल